नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rohit और आप देख रहे हैं Beegroo Music Series। तो दोस्तों, टाइटल आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। तो आज की वीडियो का जो टाइटल है हमारा कि बुलेट tweeter को चलाने का सही तरीका क्या है। और इससे पहले थोड़ा सा डिटेल में हमें चलना पड़ेगा, तभी मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से चीज़ों को बता पाऊँगा। तो जैसे कि ये हमारा आजकल काफ़ी सारे भाई बुलेट tweeter की डिमांड करते हैं कि बुलेट tweeter क्या है। तो ये हमारा कुछ इस टाइप का बुलेट tweeter दिखाई देता है। अगर जो आपको इस चीज़ के बुलेट tweeter के बारे में डिटेल में जानना है तो मैंने इसके ऊपर एक स्पेशली वीडियो बना रखी है, तो वहाँ पे जाके आप उस वीडियो को आप लोग देख सकते हो। तो ये हमारा कुछ बुलेट tweeter होता है जो कि हम हाइज के लिए, हाई फ्रिक्वेंसी के लिए जो है हम इसको यूज़ करते हैं। तो अब जैसे कि ये इसमें मैंने आप लोग को एक मिड लगा रखी है, एक बुलेट tweeter लगा रखा है, ठीक है। तो अब सही तरीका क्या है इसको चलाने का, तो थोड़ा सा डिटेल में ही बात करेंगे इस चीज़ के बारे में हम। तो जो हमारा बुलेट tweeter होता है वो सिर्फ हाई फ्रिक्वेंसी को ही निकालता है, ठीक है। और कोई भी चीज़ जैसे हमारा subwoofer है, तो subwoofer हमारा लो फ्रिक्वेंसी निकालता है, तो हमें उसको लो देनी पड़ती है, सिर्फ हाई फ्रिक्वेंसी हम उसको नहीं देते, ठीक है। अब जैसे ये हमारी मिड रेंज है, ये मिड निकालती है, तो हमें इसको सिर्फ मिड ही देनी है, ना हमें इसको लो देनी है, ना हमें इसको हाई देनी है ज़्यादा, ठीक है। हाई दे सकते हैं हम इसको, कोई दिक्कत नहीं है, बट वहाँ पे थोड़ा सा डिस्टॉर्शन मान के चलो कि अगर जो हम इसकी उम्मीद से ज़्यादा इसको हाई दे देंगे तो वहाँ पे ये थोड़ा सा डिस्टॉर्शन फेंकने लगेगी, क्योंकि ये वो फ्रिक्वेंसी नहीं निकाल पाएगी जो आप इसको दोगे हाई में। जहाँ तक कि इसकी लिमिट है ये वहाँ तक की ही फ्रिक्वेंसी निकाल सकती है। जैसा कि अभी मैं आप लोगों को अभी इस tweeter के बारे में बता देता हूँ। अब tweeter को लेने से पहले आप सबसे पहले तो वही सबसे मेन चीज़ जाननी होती है कि कहाँ से लेके कहाँ तक की फ्रिक्वेंसी हमारा बुलेट tweeter निकालता है। तो सबसे पहले तो वो जानना होता है। और इसके अंदर हमें ना तो मिड देनी है, ठीक है, हल्की फुल्की आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। लो तो इसे हमें बिल्कुल भी नहीं देनी होती, लो फ्रिक्वेंसी। अगर जो इसको आप लो फ्रिक्वेंसी दोगे तो इसके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि subwoofer को हमें देनी होती है। मैं आप लोगों को सबसे पहले subwoofer दिखा देता हूँ, subwoofer भी रख देता हूँ आपके सामने, तभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा कौन सा उठा के दूँ, कौन सा कौन सा कौन सा। चलो ये crown audio ही उठा लेते हैं एक बार, थोड़ा सा गंदा हो रखा है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसा कि ये हमारा crown audio का subwoofer है, तो इसको हमें देनी होती है लो फ्रीक्वेंसी। हम ये जो अपनी साउंड की फ्रीक्वेंसी होती है इसको हम अभी, वैसे तो काफ़ी सारे पार्ट बनते हैं इसके, बट अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको तीन पार्ट में डिवाइड करता हूँ, लो, मिड, हाई। दोबारा सुन लो, लो, मिड, हाई, ये तीन फ्रीक्वेंसियों से हमारा पूरा का पूरा सिस्टम चलता है। तो अभी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब स्पेशली हम tweeter के बारे में बात कर रहे हैं, तो चलाएं तो कैसे चलाएं फिर हम इसको, अब वही बात आ जाती है। वैसे तो मैं काफ़ी सारे भाइयों को बोलता हूँ कि भाई आप इसको amplifier पे ना चला के अपने स्टीरियो पे चलाओ, क्योंकि सबके लिए वो चीज़ पॉसिबल नहीं है जो चीज़ मैं अभी बोलने वाला हूँ, ठीक है। तो हमें इसको स्पेशली अलग amplifier, अगर जो हम हमें इसको अच्छे तरीके से चलाना है, क्लियर चलाना है, साफ़ सुथरा चलाना है इसको, तो हमें स्पेशली इसके लिए एक अलग amplifier लेना होता है, जिस amplifier के क्रॉसओवर की मदद से हमें सिर्फ और सिर्फ इसको हाई फ्रिक्वेंसी देनी होती है। बाकी की पीछे की जितनी भी फ्रिक्वेंसियाँ होती हैं क्रॉसओवर की वजह से, और सॉरी क्रॉसओवर के थ्रू हमें उसको काट देना होता है, उसको ख़त्म कर देना होता है, सिर्फ इसको हाई देनी होती है। अब काफ़ी सारे भाई इसको amplifier मिड के साथ जैसे डायरेक्ट लगा लिया मिड के साथ, यहाँ पे यहाँ पे जोड़ देते हैं और amplifier के साथ चला देते हैं। चल जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है, चल जाता है, बट ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं उसके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। फिर उसके बाद आपको एक चीज़ और अलग से सुनाई देगी उसके अंदर, जैसे कि tweeter से कुछ फटने की आवाज़ आना, ठीक है। तो वो इसी वजह से होता है क्योंकि उसके अंदर अनवांटेड फ्रिक्वेंसी गई हुई है जो कि इसको नहीं चाहिए और आप फिर भी ज़बरदस्ती इससे ले रहे हो, ठीक है। तो डायरेक्ट आप स्टीरियो पे लगाते हो तो स्टीरियो पे ख़राब होने के चांसेस थोड़े कम रहते हैं, बट ये है कि स्टीरियो पे ये आवाज़ थोड़ी सी फाड़ता है, फिर एंड की आवाज़ जो है वो थोड़ी सी फाड़ने लगता है। तो हल्की फुल्की इसके अंदर से हमें वोकल की भी आवाज़ आने लग जाती है। तो इसका सही तरीका ये है, या तो आप इसको अलग से amplifier पे चलाओ, सबसे फर्स्ट पॉइंट तो ये कि वो अलग होना चाहिए सिर्फ tweeter के लिए, और ऐसे ही नहीं कि आपने लगा दिया और चला दिया, नहीं, उसकी फ्रिक्वेंसी को काटना है क्रॉसओवर की वजह से, मदद से, फिर इसको चलाना है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन तो हमारे पास ये आ गया कि हम amplifier एक्स्ट्रा लगा सकते हैं इसके ऊपर, जो कि सबके लिए पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि एक सिस्टम को बनाना बहुत ही महंगा पड़ जाता है, ये चीज़ मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ। और दूसरी जो चीज़ है हमारी, दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, वो होता है हमारा क्रॉसओवर। एक अलग से हम एक डिब्बी सी आप लोगों ने काफ़ी जगह देखी होगी कि आपका कोई कंपोनेंट होता है तो उसके अंदर, उसके साथ आपको एक डिब्बी मिलती है जिसके अंदर आपको woofer अलग लगाना है, tweeter अलग लगाना है। तो वही वही चीज़ जिसको काफ़ी सारे भाई amplifier भी बोलते हैं, छोटा amplifier, वो क्रॉसओवर ही होता है।
तो वो क्रॉसओवर भी आप यूज़ कर सकते हो, वो भी फ्रीक्वेंसी को काट के ही आप लोगों को देता है। तो बस यही चीज़ है। तो यही गलती आप लोग करते हो, ये गलती ना करो तो ज़्यादा अच्छा है। अगर जो फिर भी आप लोगों का बजट नहीं है ये सब करने का, तो मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा कि आप लोग अपने स्टीरियो पे उस चीज़ को चला सकते हो, बट स्टीरियो में आपको हल्की फुल्की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, बट उसको फेस कर लेना, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना, और जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ, बाय बाय।